Welcome to our channel Civil Inside. तो आज हम करेंगे problem on bending and torsion. तो इससे पहले मैं सारी थ्योरी कवर करवा चुका हूँ, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, आप सारी थ्योरी देख सकते हैं, फिर इन क्वेश्चंस पर आ सकते हैं। तो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल Civil Inside को नहीं सब्सक्राइब करा तो अभी कर लीजिए। तो देखो आज मैं करवाऊंगा आपको दो प्रॉब्लम्स, एक हमारी बेंडिंग पर होगा और एक Torsion पर होगा। छोटे छोटे प्रॉब्लम्स आते हैं क्योंकि यार इसमें जो मेन होती है ना वो डेरिवेशन होती है Torsion की और हमारी जो flexure formula या फिर bending equation की, तो वो मैं सारा कवर करवा चुका हूँ, आपको लिंक सब डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। तो छोटे से क्वेश्चन है, तकरीबन आठ से दस मिनट में दोनों हो जाएंगे। तो देखो सॉलिड स्टील शाफ्ट, शाफ्ट वाला आ गया, मतलब कि Torsion formula में यूज, यूज में आएगा वो, इज ट्रांसमिटिंग 150 किलोवाट, तो ये एक तरह की पावर ट्रांसमिट कर रहा है। ये भी हमने सारे फॉर्मूलाज पढ़ रखे हैं, सारे फॉर्मूला जो हमने पढ़े हुए हैं ना वही यहाँ पे यूज होंगे क्योंकि मैंने सारा चैप्टर ही कवर करवा चुका हूँ। एट 200 आरपीएम, तो 200 उसकी आरपीएम वेलोसिटी है। Find the suitable diameter of the shaft, हमें डायमीटर निकालना है शाफ्ट का। If the maximum torque transmitted exceeds its mean value by 50%, तो कहते हैं कि जो ये सारी चीजें निकालोगे ना, पहले आप मीन वैल्यू निकालोगे, फिर जो हमारी मैक्सिमम टॉर्क आएगी उसके लिए आपको डायमीटर निकाल। तो मैक्सिमम टॉर्क कैसे आएगी हमारी, मैक्सिमम टॉर्क आएगी हमारी 50% एक्सीड हो जाएगी, जो कि मीन वैल्यू हम निकालेंगे। The maximum allowed shear stress is 100 mega pascals, ठीक है, तो यहाँ हमारी शियर स्ट्रेस भी दे दिया। Also calculate the maximum angular twist in a length of 4.5 metre of the shaft. तो इन्होंने कहा है कि जब आपके डायमीटर निकल जाएगा, सब कुछ हो जाएगा, तो इन्होंने कह दिया कि आपको एंगल ऑफ ट्विस्ट भी निकाल देना है, कितनी लेंथ पे, पूरी लेंथ पे, जो कि 4.5 मीटर ऑफ the shaft है। Take G equal to 80 giga pascals, ठीक है, तो आपको सारी वैल्यू दे दी है। अब देखो सोल्यूशन में हम क्या लिखेंगे, तो सबसे पहले सारी नॉर्मल वैल्यूज में ले आते हैं। तो देखो 150 किलो वाट तक, किलो के सिंपल वाट में ले आते हैं, 150 टेन टू थ्री हो जाएगा पावर। एन हमारा हो गया 200 आरपीएम जो हमारी वेलोसिटी होगी। टॉर्क हमारे 100 मेगा पास्कल्स था, तो इसको 100 newton ten to six newton per metre square कर दे। हमारे यहाँ पे जी भी हमारा हो गया, मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी हमारे यहाँ पे ये हो गया 80 गीगा पास्कल्स था, तो 80 into ten to nine newton per metre square. And L हमारी लेंथ थी 4.5 मीटर, ठीक है, छोटा सा जगह। देखो अब आपको पता है मीन पावर निकालेंगे, मैंने कहा था ना आपको पहले मीन वैल्यू से हम सब निकालेंगे, उसके बाद हम मैक्सिमम टॉर्क पर आ जाएंगे। देखो पी मीन, जो पावर हमारी मीन होती है वो क्या होती है, टॉर्क इंटू ओमेगा। तो ओमेगा हमारी क्या होती है, एंगुलर वेलोसिटी हमारी क्या होती है, two pi N by sixty, ठीक है। टी मीन तो हमें निकालना ही है, हमें पावर दी हुई है, तो यहाँ पे टी मीन यहाँ पे आ जाएगा, ये हमारा सारा अपॉन में चला जाएगा, अपॉन में चला गया तो टू पाई एन नीचे आ जाएगा, इंटू में सिक्सटी ऊपर हो जाएगा। तो पी मीन, तो पी आपको दिया हुआ पावर 150 किलो वाट, ठीक है, मतलब 150 ten पर three watt into sixty divide by two pi into two hundred, जो कि अब आपका एन दिया हुआ है 200 आरपीएम। तो यहाँ पे हमने डाला तो टी मीन तो आपका निकल गया, ठीक है, टॉर्क मीन आपका निकल गया 7161.9 न्यूटन मीटर, ठीक है, आपकी ये टॉर्क तो निकल गई 7161.9 जो कि मीन में निकली है। हमें कहा था मैक्सिमम के निक-, निकालना है। देखो find suitable diameter of the shaft if the maximum torque, ठीक है, मैक्सिमम टॉर्क निकालने के लिए, तो मैक्सिमम टॉर्क हमारी क्या है, 50% एक्सीड कर देगा, तो मतलब कि टी मैक्स हमारे क्या हो गया 1.5 इंटू टी मीन। तो देखो 1.5 क्यों मल्टीप्लाई करा, देखो पहले मैं बताता हूँ, देखो अगर आप 50% पे देखोगे, अगर आपको ये मेथड नहीं समझ आ रहा 1.5, तो देखो पहले आप टी मीन का आप निकालोगे फिफ्टी परसेंट, ठीक है, मतलब कि जीरो पॉइंट फाइव परसेंट, तो जीरो पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई कर दोगे, प्लस में आपको टी मीन भी तो करना पड़ेगा ना, क्योंकि हमने एक्ससीड करना है, ठीक है, हमने ज्यादा करना है, तो प्लस में वो आएगा, तो प्लस में ये क्या हो जाएगा, अगर आप इसको करोगे तो वन पॉइंट फाइव ही आ जाएगा एक तरह का, one point five into T mean value. तो वही मैंने यहाँ पे कर दिया one point five into T mean. आपकी मर्जी है, पहले जीरो पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करके फिर प्लस टी मीन करोगे, फिर भी आपका सेम आंसर ही आएगा, ठीक है। तो one point five into seven one six one point nine आ जाएगा, जो कि हमारी टॉर्क मीन थी। तो टॉर्क मैक्सिमम हमारी यहाँ पे कितनी आ गई देखो one zero seven four two point nine six newton metre, ठीक है। कभी कभी मेरी कैलकुलेशन मिस्टेक्स हो, हो सकती है, कभी शायद मैं गलती से फॉर्मूला गलत करता हूँ, लेकिन ये सिली मिस्टेक्स है, क्योंकि मुझे सिर्फ आपको मेथड बताना है। फॉर्मूला मैं पहले डिस्कस कर चुका होता हूँ, ठीक है। कैलकुलेशन को यहाँ पे कोई मायने नहीं रखता, सिर्फ आपको मेथड आना चाहिए कि अगर ये चीजें आपको दी हुई है और क्या निकालनी है तो उसके हिसाब से आपको कैसे चलना पड़ेगा, ठीक है। अब आपकी टॉर्क आ गई। अब देखो हम flexure formula से, सॉरी flexure formula torsion formula से हम निकालेंगे अपना डायमीटर, ठीक है। तो डायमीटर ऑफ द शाफ्ट, तो वो देखते हैं कैसे निकलेगा। तो देखो from torsion formula, torsion formula में देखो torque divided by J is equal to tau by R. तो यहाँ पे जे हमारे यहाँ पे क्या होता है आपको पता है, जे हमारा मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है, ठीक है, moment of inertia of any section. देखो ये टी हमारा स्ट्रेस आ जाएगा, ठीक है, सॉरी टी बोल गया मैं, टाउ, ये हमारा स्ट्रेस हो जाएगा, आर हमारे यहाँ पे रेडियस, ठीक है। अब देखो टॉर्क हमारे यहाँ पे टी ऐसी है, ठीक है, हम जे को इधर ले गए तो जे हमारी क्या है मोमेंट ऑफ इनर्शिया, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आप सर्कुलर का आपको पता है सॉलिड है, तो pi D four by thirty two हो जाएगा, ठीक है। और रेडियस को हमने कर दिया डी बाई टू, ये इधर से ऐसे मल्टीप्लाई में हो जाएगा, कैसे हो जाएगा देखो T is equal to tau by R into J हो जाएगा। तो जे की हमने वैल्यू पुट कर दी pi D four by thirty two, और आर को हमने रेडियस को डायमीटर डी बाई टू कर दिया, डायमीटर, हमें डायमीटर की वैल्यू निकालनी है, तो इस टू सारी वैल्यूज डाल दी। टाउ की आपकी क्या वैल्यू थी hundred into ten raise to power six, दिखाया तो मैं आपको, देखो hundred into ten raise to power six वो डाल दिया आपकी डी बाई टू, बस बाकी तो आपको वैल्यू डालनी थी। पाई की आपको पता है थ्री पॉइंट वन फोर ले सकते हैं या फिर ट्वेंटी टू बाई सेवन जैसे आपको ठीक लगे। डी की पावर फोर बाई थर्टी टू, मतलब यहाँ पे डी क्यूब में आएगा क्योंकि एक डी से एक डी कट जाएगा। तो is equal to देखो, और हमारी क्या थी टी, हमारे यहाँ पे टॉर्क क्या थी, टोटल मैक्सिमम टॉर्क हमारी क्या थी one zero seven four two point nine six newton metre, ठीक है। अब आपकी ये टॉर्क थी, तो यहाँ से आपका डायमीटर, डायमीटर कैसे निकलेगा, क्यूब रूट हो जाएगा, ठीक है ना, क्यूब रूट हो जाएगा। यहाँ पे आपका कोई भी वैल्यू आएगी तो उसका आपको वैल्यू कैलकुलेटर आपके पास होंगे एग्जाम में, अगर नहीं होते फिर भी आप आराम से इजीली निकाल सकते हो, आपको पता है। तो डी यहाँ पे क्या आ जाएगा zero point zero eight one seven metres. तो ये वैल्यू तो सारी आपकी निकल गई, बस ये डायमीटर तो आपको निकालना था, है ना। ये देखो find suitable diameter of the shaft, ठीक है। आप देखो ये मीटर्स में थी, मैंने वैसी एमएम में लिख दी, कोई आपकी बड़ी बात नहीं है, आप मीटर्स में भी लिख के छोड़ सकते थे, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो अब देखो, अब उसने कहा था also calculate the maximum angle of twist in a length of 4.5 metre of the shaft, ठीक है। अब इन्होंने कहा है कि मैक्सिमम एंगल ऑफ ट्विस्ट भी निकालना, मतलब कि हमारा थीटा आएगा। तो वही ऑल्सो हमारा Torsion formula ही है, ये भी tau by R equal G theta by L, क्योंकि Torsion formula आपका पूरा क्या होता है, अगर आपको पता, आपने मेरे पुराने लेक्चर्स लगाया है, equal tau by R equal to G theta by L, ये आपका Torsion formula होता है, ठीक है। अब आपने यही वाला, पहले आपने ये और ये उठा लिया, अब आपने ये और ये उठा लिया, तो ये वाला आपने यहाँ पे उठा लिया, तो यहाँ पे आपको थीटा निकालना है, ठीक है। Theta equal to tau L, ठीक है, टाउ यहाँ पे टाउ इंटू एल हो जाएगा डिवाइडेड बाई जी आर। तो जी की वैल्यू आपको सारी वैल्यू निकले, बस आपको जो आर है रेडियस, हमने यहाँ पे डायमीटर निकाला है, ठीक है। अब डायमीटर को हमने डिवाइड बाई टू कर दिया तो हमारा रेडियस आ जाएगा। अभी आपने देखा था ना, ये देखो radius is equal to diameter by two, तो वही है कि रेडियस की वैल्यू क्या आएगी डायमीटर बाई टू। सारी वैल्यूज आपको पता है, लेंथ आपकी फोर पॉइंट फाइव है, तो यहाँ से आपका आ जाए थीटा क्या किसमें आ जाएगा, रेडियन में आ जाएगा, zero point one three seven radius, ठीक है। अब आप यहाँ पे छोड़ना चाहते हो आप यहाँ पे भी छोड़ सकते हो, नहीं तो अगर आपको डिग्रीज में करना है तो आप डिग्रीज में भी ऐसी कर सकते हो, सेवन पॉइंट एट डिग्री। तो यहाँ से आपका पूरा एक क्वेश्चन ही खत्म हो जाता है, ठीक है। बहुत ही छोटा सा क्वेश्चन था ना, तकरीबन छह मिनट लगे होंगे इस क्वेश्चन में करने में। बस बहुत ही छोटे से क्वेश्चन आते हैं, क्योंकि इसका मेन टॉपिक पता है क्या, डेरिवेशन ही आती है मोस्टली, Torsion और flexure formula, ठीक है। अब ये तो आपका एक क्वेश्चन हो गया Torsion पर, अब हम कर लेते हैं flexure formula पर भी। तो देखो अब हमारा क्वेश्चन आ गया flexure formula पर। देखो a 300 mm deep rectangular beam, ठीक है, एक बीम पर आ गया ना, अब रेक्टेंगुलर बीम आ गया क्योंकि शाफ्ट नहीं है, अब rectangular beam is simply supported over a six metre span, तो मतलब सिंपली सपोर्टेड बीम है और उसकी स्पैन क्या है सिक्स मीटर, ठीक है। What uniformly distributed load per metre the beam can carry, मतलब यूडीएल, ये व्हाट लिखा है तो मतलब कि आपको यूडीएल निकालना है कि यूडीएल जैसे एक बीम है तो हम कहते हैं ना इस पे यूडीएल हमारा कितना लगा हुआ है, फिफ्टीन लगा हुआ है, फिफ्टी किलो न्यूटन मीटर लगा हुआ है पर मीटर, सॉरी कितना भी लगा तो आपको वो निकालना है। If the bending stress is not to exceed one one zero newton per mm square, तो मतलब कि आपको बेंडिंग स्ट्रेस क्या दिया कि इतना है मैक्सिमम आपका ये है, ठीक है। अब इसके लिए आप निकालोगे आपका कितना लोड लगेगा ताकि वो फेल ना हो, ठीक है। Take I equal to moment of inertia आपको दे दिया रेक्टेंगुलर का eight point five into ten power six M M four, ठीक है। तो ये आपको पूरा दे दिया, बहुत ही छोटा सा है, बस एक ही पेज का आप दे सकते हैं, नीचे कोई भी पेज नहीं है, बस वही है कि सारा ये बहुत ही छोटा सा क्वेश्चन रहेगा। तो देखो डी इक्वल टू, देखो सोल्यूशन, देखो डी इक्वल टू गिवन क्या आपको थ्री हंड्रेड एम एम, लेंथ आपको सिक्स मीटर दी थी तो हमने सिक्स थाउजेंड एम एम में कर दिया। स्ट्रेस आपका देखो sigma equal to one one zero newton per M M square और आपका moment of inertia I equal to eight point five into ten power six M M की पावर फोर, ठीक है। आप देखो distance of extreme fibre from neutral axis, तो आपने पढ़ा हुआ है ये, आपने सारी थ्योरी देख रखी है तो उसमें आपको पता ही जब हम ऐसे निकालते हैं तो न्यूट्रल एक्सिस से एक्सट्रीम फाइबर पर आ रहे हैं, क्योंकि हम एक्सट्रीम फाइबर पर इसलिए आए क्योंकि इन्होंने कहा if the bending stress is not to exceed, ठीक है, मतलब कि बेंडिंग स्ट्रेस भी हमारा मैक्सिमम पे आ गया, ठीक है। तो मैक्सिमम पे आ गया तो ये भी हमारा वाई मैक्स हो जाएगा। और वाई मैक्स में हमने बताया था Section Modulus में आपको ये सारी चीजें बताई थी कि आपका वाई मैक्स का क्या फॉर्मूला होता है, डी बाई टू। तो बस यही है कि जो मैंने Section Modulus कराया था उसमें मैंने आपको एक चीज बताई थी कि आपका Section Modulus बहुत ही छोटा सा काम आएगा लेकिन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर आप यही ना निकाल पाओगे Section Modulus से कि Y max is D by two होता है तो आप ये क्वेश्चन कर ही नहीं पाओगे आगे। तो वही है कि डी बाई टू, तो डी आपको थ्री हंड्रेड एम एम दिया हुआ है, divide by two equal one fifty M M, तो वाई मैक्स तो आपका निकल आया, ठीक है। डिस्टेंस ऑफ ये आपको पूरा डिस्टेंस निकला है। और देखो आगे यूजिंग flexure formula, वो ये आ गया अब यूजिंग flexure formula.
M by I is equal to sigma by Y max, ठीक है। ये फॉर्मूला तो आपको पता ही है ना, ये फॉर्मूला, तो M by I equal to sigma by Y max. तो देखो अब यहाँ से हमें मूवमेंट निकालनी है जो कि एम आएगी। देखो अगर मूवमेंट आ गई तो आपको पता है सिंपली सपोर्टेड बीम के लिए आपका क्या होता है, ठीक है, W L square by eight होता है मैक्सिमम आपकी मूवमेंट क्या होती है। तो बस यहाँ से हमें मूवमेंट निकालना है, तो मूवमेंट इज इक्वल देखो moment by M by eight point five, I आपको eight point five ten square six equal to one one zero आपकी स्ट्रेस आ गया, डिवाइड बाय वन फिफ्टी आपका वाई मैक्स आ गया। तो यहाँ से आपकी मूवमेंट आ जाएगी six point two into ten square six newton M M, ठीक है। आपकी ये ऐसे आ गई पूरी मूवमेंट आ गई, ठीक है। अब आपको पता है देखो we know for simply supported beam under UDL, तो वो ये यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड, ठीक है, पर मीटर मूवमेंट एम इज, तो आपको पता है मैक्सिमम मूवमेंट आपकी क्या आती है, M equal W L square by eight, ठीक है। मैंने आपको तब भी बताया था कि हम मैक्सिमम Bending मोमेंट लेके चलते हैं, ना कि हम कहते हैं कि प्योर बेंडिंग, हम यही कहते हैं कि हमारा मैक्सिमम Bending मोमेंट चल रहा है, क्योंकि हमारे प्योर बेंडिंग प्रैक्टिकली बहुत इंपॉसिबल टाइप से ही है। तो हम कहते हैं कि ये फॉर्मूला हमारा कब अप्लाई होता है, मैक्सिमम Bending मोमेंट। तो मैक्सिमम Bending मोमेंट हमारा मोमेंट क्या होता है, W L square by eight हमारे सिंपली सपोर्टेड बीम के लिए अंडर यूडीएल। तो यहाँ से देखो डब्ल्यू यहाँ पे रखा, हमें डब्ल्यू तो वैल्यू निकालनी है, ठीक है, डब्ल्यू यहाँ पे रखा है, तो यहाँ पे eight M divided by L square, तो यहाँ पे आ गया आ गया eight into six point two into ten to six, moment आपने अभी निकाली थी, डिवाइडेड बाई सिक्स थाउजेंड का स्क्वायर इज इक्वल टू अगर आप सॉल्व करते हो one point three eight newton per M M आपकी ये डब्ल्यू आ गया, ठीक है, मतलब यूडीएल की आपकी वैल्यू आ गई, ठीक है, जो कि आपका यहाँ पे लग रहा था ये फिफ्टी नहीं होएगा, मतलब कि आपका आएगा one point three eight newton per M M, ठीक है, ये आपकी वैल्यू आ गई। बस यही आपको निकालनी थी, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड निकालना है व्हाट, ठीक है, बस यही था आपका पूरा क्वेश्चन। देखा इस पे बहुत ही सिंपल से क्वेश्चन आते हैं जिसको आप सिर्फ पांच मिनट में कर सकते हो, ठीक है। लेकिन ये है कि इस पे डेरिवेशन भी मोस्टली आती है, क्वेश्चन नहीं आते। फिर भी मेरा एक काम था कि आपको सारे क्वेश्चंस करवाऊं, तो दोनों मैंने आपको अच्छे से क्वेश्चन करवा दिया, बेंडिंग पर भी और अपना Torsion पर भी। तो देखो ये था हमारा आज का लेक्चर, इससे हमारा पूरा Bending and Torsion खत्म हो गया। थ्योरी के चार लेक्चर थे और एक क्वेश्चन का एक लेक्चर हो गया, ठीक है, मतलब पांच लेक्चर में हमने पूरा bending and torsion with formulas, derivation और सारा इंपॉर्टेंट चीजों से हमने खत्म कर दिया। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और हमारे चैनल Civil Inside को जरूर सब्सक्राइब करना। Thank you for watching.